नमस्कार दोस्तों, raj Singh nursery में आपका स्वागत है। दोस्तों आप कैसे हैं? आप सभी ठीक होंगे और अगर आप प्रकृति से जुड़े हैं तो बहुत ही खुश और स्वस्थ होंगे, खुशहाल होंगे। दोस्तों दोस्तों आज हम एक छोटी वीडियो बनाएंगे और आपके कुछ पौधों को बचाने में ये वीडियो बहुत मददगार होगी। आप इसको देखिए और अपने बगीचे के अंदर ये पौधे हैं तो उनमें ये काम करिए, आपके पौधों के पत्ते वगैरह बचेंगे और आपका समय भी बचेगा और आपका बगीचा हरा भरा भी रहेगा। और दोस्तों न पीहू आएगी न पीहू की दादी आएगी, पीहू की दादी दूर है और पीहू अभी स्लीपिंग कर रही है नहा के। तो दोस्तों ये देखिए प्यारे प्यारे पौधे। दोस्तों अगर आपके घर में ये है ना, आपके बगीचे में आपने ये लगा रखा है ना, देखिए ये मोनोस्टेरिया, मोनोस्टेरिया का पौधा अगर आपने गमले में लगा रखा है, अब इसकी कैसे केयर करें और कैसे इसके पत्तों को हरा भरा और सुंदर रखें। इसकी जब ये अभी दिसंबर और जनवरी में धुंध गिरेगी दोस्तों, इसके पत्ते को ख़राब कर देती है, यहाँ से काले काले हो जाएंगे और ये देखने में अच्छे नहीं लगेंगे। अगर आपके पास गमलों में है तो दोस्तों आप इसको पोलोथीन से बचा सकते हैं, उसके ऊपर आप छोटा पोली हाउस बना के रखें और ओस नहीं गिरेगी तो दोस्तों ये आसानी से पत्ते आपके इतने फ्रेश बचे रहेंगे। और नहीं तो इसका पत्ता बहुत देर में आता है, बहुत टाइम लगाता है, स्लो ग्रोथ होती है। अगर पेड़ के नीचे लगा रखा है वो एक अलग चीज़, आपने गमले में लगाया है ना दोस्तों, तो आप इसका पौधे के पत्तों से एक डेढ़ फुट ऊपर ऐसे पोली हाउस बनाए, पत्ते का टच ना करे, तो आपका मोनस्टेरिया का पौधा आसानी से बच जाएगा और ये हरा भरा रहेगा। और जैसे ही फरवरी का महीना आएगा तो इसकी ग्रोथ अच्छी निकलेगी। अगर पत्ते इसके गल गए तो दोबारा ये उसी स्टेज में आ जाएगा, फिर नीचे से निकलेगा, तो इसकी वो मज़ेदार ग्रोथ है ना वो सारी रुक जाएगी। अगर आप इसको अच्छा बनाना चाहते हैं ना तो आप इसको पोलोथीन से ढकिए, ओस ना गिरे और मिट्टी सूखे पानी डालिए। खाद इसमें कोई मायने नहीं रखता है। अब दो महीने इसको हमें बचाना है, किस चीज़ से बचाना है? ओस से और पानी से। आप ऐसे अपने मोनस्टेरिया को बचा सकते हैं। और ये देखिए कितना कितना प्यारा हरा ड्राइसीनिया है ना, आप इसको भी ऐसे बचा सकते हैं। और ये देखिए, देखिए इधर देखिए, ये बहन जी हमारी NURSERY में आती हैं, इस उम्र में भी इनको पौधों से बहुत शौक है। और देखिए दोस्तों, पेड़ों से लगाव बहुत ज़रूरी है, ये उम्र कोई मायने नहीं रखती। पौधे जब आपके पास होते हैं और पौधे आपको प्यार करते हैं तो उम्र कोई, चाहे बचपन हो, चाहे जवानी हो, चाहे बुढ़ापा हो। तो देखिए इस उम्र में भी इतनी दूर से हमारे पास आती रहती हैं और जब इनके पौधे खराब होते हैं तो इनको बहुत दुख होता है और हमारे को शिकायत करती है। फिर हम इनको बार बार बताते हैं, फिर भी ये कहती हैं, हम कहते हैं पानी मत डालो और ये पानी डाल के मार देती है। और, और ये भी ना हमारे को मना कर रहे हैं और हम कहते हैं पानी से मार देती है।
जब बिल्कुल सूख जाता है।
हाँ, और ये मिट्टी सूखे जब पानी डालती हैं दोस्तों। और देखिए इनका घर हरा भरा है और सुंदर और खुशहाल, और आप भी खुशहाल करिए और हरा भरा करिए। और देखिए कितना प्यारा प्यारा सिंगोनियम है ना, ये भी अभी गिर जाएगा। जैसे जैसे दिसंबर जनवरी आएगी ना, इसको प्लीज़ पानी से बचाइए, खाद से बचाइए, इसको थोड़ा हा पॉली हाउस वगैरह छोटा बना के रखिए। अगर वो असंभव नहीं तो आप पॉलीथीन वगैरह शाम को ढक दो, सुबह उसको हटा दो। आप संगोनियम वगैरह, ड्राइसीनिया, मोनोस्टेरिया, ड्राइसीनिया ग्रुप की कोई भी वैरायटी हो ना, देखिए ये हरे वाला है चौड़ी पत्ती का, इनको आप ऐसे बचा सकते हैं, नहीं तो इनके पत्ते सारे ना दोस्तों गल जाएँगे, पेड़ खराब नहीं होगा, डंडी डंडी बचेगी, फिर फरवरी में फिर ग्रोथ होगी। अगर आप इनको परमानेंट हरा भरा रखना चाहते हैं तो आप ये काम करिए, आपके पौधे हरे भरे रहेंगे और दोबारा ये उसी स्टेज में आ जाएँगे। और ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, इधर आइए, आप उधर से आओ बेटे, उधर से आओ। हाँ यहाँ आओ। और ये देखिए, ये देखिए, और ये देखिए मनी प्लांट हमारा कितना प्यारा प्यारा है। अब की बार हमने थैलियों में बहुत भर दिया और ये, ये हम भर नहीं पाए, हमारे पास टाइम नहीं था और वो काम करने लग गए। और ये पेड़ के नीचे है ना, इसलिए सेफ है दोस्तों। अब वो उससे बचाएगा पेड़। और ये मनी प्लांट हम फरवरी में फिर थैलियों में भरेंगे। और ये देखिए, ये देखिए मैं क्या दिखाता हूँ, ये देखिए मोनोस्टेरिया दूसरी वैरायटी का, देखिए ये, ये खराब नहीं होगा क्योंकि ये कड़ी पत्ता है, ऊपर शीशम का पेड़ है, ये बचा रहेगा। और ये देखिए पेड़ का चिपक के ना मोनोस्टेरिया कौन सी भी वैरायटी का हो बहुत अच्छी ग्रोथ करता है। और दोस्तों हम इसी की काट काट के फरवरी में हम पौधे नए तैयार करते हैं। देख रहे हो कैसे जड़ें इसमें चली गई, इसको नमी चाहिए, ये पेड़ से नमी लेता है और आसानी से चलता है। और दोस्तों अगर आपने ये रेड वाला सिंगोनियम लगा रखा है ना, ये रेड वाला, इसको आप सर्दी में बचा नहीं पाएँगे। इसको बचाने का एक ही तरीका है, इसको आप ओस से बचाइए, ओस इस पर नहीं पड़नी चाहिए, पानी ज़्यादा नहीं डालना, खाद ज़्यादा नहीं, नहीं तो ये बचेगा नहीं। ये देखिए हमने ये नीचे लगा रखा है एक पौधा और ये फैल जाएगा ना, फरवरी में हम इसी के पंद्रह बीस बना लेंगे। तो ऐसे पौधों की संख्या बढ़ती है। अगर ये ओपन में रहेगा ना आपका तो ये चला जाएगा।
बिल्कुल चला जाएगा। तो ये हमने दबा रखा और ये अगर आपके पास ये सफ़ेद वाला है ना मनी प्लांट, ये भी चला जाएगा, इसको भी आपने उससे बचाना है। और अगर आपके पास पीले वाला है, ये भी ऐसे काले काले पत्ते होके ये भी ख़राब हो जाएगा। तो सर्दियों में आप अपने पौधों को थोड़ा ढक के रखिए, ओस से बचाइए, तो आपके जो पत्तेदार पौधे हैं ना छाया में रखते हैं, मनी प्लांट हो गया, मोनोस्टेरिया हो गया, संगोनियम हो गया, इनको आप ऐसे बचा सकते हैं। और पानी की मात्रा बिल्कुल ना डालें। अब इनकी ग्रोथ रुक जाती है, ग्रोथ रुक जाती है तो इनको पानी और खाद ज़्यादा डालते हैं तो ये हमारे ये ख़राब होने लग जाते हैं। इनको मिट्टी सूखे जब पानी डालिए, और मैं तो ये कहूँगा कि पानी मत डालिए, इनके पत्ते वगैरह को पानी से साफ़ करिए और पानी बिल्कुल मत डालिए, मिट्टी को सूखा सूखा रखिए। और ये देखिए संगोनियम कितना शानदार है, इसके भी पत्ते खराब होने लग जाएंगे। इन पौधों के पत्ते साफ रखने का सबसे बढ़िया बढ़िया तरीका ये है, आप पोलोथीन का एक छोटा पोली हाउस बनाइए, उससे आपके पौधे बचे रहेंगे। और जो उससे हुमस बनेगी ना, वो फरवरी मार्च का टेम्परेचर मिलेगा तो आपके पौधे बहुत अच्छे रहेंगे, पत्ते भी ख़राब नहीं हो रही है। देखिए आम के पत्ते भी धीरे धीरे, आम के पत्ते देखिए सूखने लग गए और सर्दी में सूखते सूखते बिल्कुल काले पड़ जाएंगे, ये काले पड़ जाएंगे। और दोस्तों अब हम एक दो वीडियो में ना आपको जानकारी यही देंगे कि हमारे बगीचे की हम कैसे रक्षा करें और हमारे को दोबारा वो पौधे लेने ना पड़े। ये देखिए अब ये सारे ब्राउन ब्राउन होके जैसे जैसे जनवरी दिसंबर आएगा तो ये बिल्कुल ऐसे हो जाएंगे। इनको ज़्यादा पानी ना डालें, ज़्यादा खाद ना डालें, बस आपसे हो सके तो इनको थोड़ा ढक के रखें, वही इनको फ़ायदा करेगा, खाद से नहीं बचा। और ये देखिए कड़ी पत्ता, आप कहते हो ना हमारे कड़ी पत्ते चलते नहीं, गमले में कहाँ चलेंगे, अब ये ज़मीन में धीरे धीरे पत्ते छोड़ने लग जाएगा बिल्कुल। ये जनवरी में तो इसकी डंडी डंडी रह जाएगी, एक भी पत्ता नहीं मिलेगा। और फरवरी का महीना आएगा तो आसानी से हरा भरा हो जाएगा। आपके गमले में भी अगर कड़ी पत्ता है तो आप उसमें ज़्यादा खाद ना डालें, पैसा बिल्कुल वेस्ट ना करें, मिट्टी सूखे पानी डालते रहें। पत्ता कोई है तो उसको यूज़ करें, नहीं तो डंडी को बचा के रखिए। फरवरी के महीने वही हरी भरी हो जाएगी और उस टाइम आप थोड़ी गोबर की खाद डाल के उसको आसानी से बचा सकते हैं। और आम के अंदर दोस्तों कोई उटपटांग काम नहीं करना, इसमें कुछ भी करोगे जब भी इसके पत्ते ये ऐसे ऐसे होके गलने लग जाएंगे। तो दोस्तों जो मैंने दो तीन पौधों के बारे में जानकारी दी, आप इसको फॉलो करिए और अपने बगीचे में लागू करिए तो आपके पौधे आसानी से हरे भरे रहेंगे और आपको अगले सीजन में लेने नहीं पड़ेंगे। नमस्कार, जय हिंद।